I welcome everyone of you in the name of Jesus Christ to hear His unchanging word प्रभु येश्व मसी के कभी न बदलने वाले वचन सुनने के लिए आप सभी दर्शकों का मैं येश्व के नाम में यहां पर स्वागत करता हूं धन्य आशिशिद भाई और बहनों पर मेश्वर प्रीम है ये सर्वशक्ती मान पर मेश्वर तो हमारे पिता है वो हम से इतना ज़ादा प्रीम रखते हैं लेकिन फिर इस संसार में लोग क्यों दुख सह रहे हैं दुख सहते जा रहे हैं मुख्य कारण के लिए क्योंकि बाईबल कहते हैं कि मेरे लोग ज्यान की कमी के कारण नाश हो रहे हैं ज्यान की कमी होने के कारण मेरी प्रजा बंधवाई में चली गई है और इसलिए सत्य जानना बहुत ही महतुपूर्ण है हमें जानना होगा कि सत्य क्या है यह सब कुछ बाईबल में लिखा हुआ है और इसी कारण परमेश्वन ने हम से कहा है कि तुम सारे जगत में जाओ और सत्य बताओ सत्य क्या है सत्य यही है कि बाईबल में सब कुछ लिखा गया है कि मनुश्य के साथ में क्या हुआ है मनुश्य के साथ में कुछ हुआ है और इसी के कारण इस संसार में बेचैनी है और इतनी सारी परिशानिया है और हम परमेश्वर के वचन में जाकर देखेंगे कि इसके पीछे कारण क्या है एक बात हमें जानना है कि संसार का हरे एक मनुश्य सर्वशक्तिमान परमेश्वर का वश्य है या उसकी संतान है उन सब को परमेश्वर की संतान कहां गया है तो फिर लोगों के साथ क्या हुआ बाइबल हमें बताती है ये तो बाइबल में पहले से रिखा गया है पहला मनुश्य आदम तो परमेश्वर का पुत्र था और सारी संसार की स्रिष्टी इस मनुश्य और इसके वन्षच के लिए की गई और परमेश्वर ने इस पूरी पृत्वी को इस मनुश्य के नियंद्रन में दे दिया उसके अधिकार में कर दिया परमेश्वर ने सारा अधिकार मनुश्य को दिया और इस संसार में वो जो भी करना चाहता था चुनाव तो उसका था सब कुछ उसे ही करना था क्योंकि मनुष्य को जिम्मेदारी दी गई थी फिर परमिश्वर ने पहले मनुष्य से कहा उसने उसे चेतावनी दी मेरे पूत्र, पूरा संसार तुम्हारा है जो कुछ भी तुम देखते हो ये सब कुछ तुम्हारा है तुम्हारे पास में अधिकार है लेकिन एक बात तुम याद रखना एस वाटिका में एक खास ऐसा पेड़ है देखो सारी दुनिया तुम्हारी है लेकिन वो एक जो पेड़ है उस पेड का जो फल है वो तुम नहीं खाना अगर तुम उस पेड के फल को खाओगे तो तुम निश्चे ही मर जाओगे मेरे पुत्र बस एक काम तुम मत करना बस एक ही पेड है जिसमें भले और बुरे के ज्ञान का फल लगता है और उस पेड का फल तु नहीं खाना अगर तुम उसे खाओगे तो तुम निश्चे ही मर जाओगे मेरे प्रिये लोगों परमेश्वर ने पहले मनुष्य को केवल यही शर्त दी थी उसने उससे बहुत प्रेम रखा सारा संसार उससे दे दिया परमेश्वर ने उसे सलह दी थी कि एक पेड का फल न खाना परमेश्वर ने उसे केवल एक पेड के बारे में क्यों कहा था क्योंकि परमेश्वर तो सर्वशक्ति मान परमेश्वर है वो सर्व व्यापी है हर जगह पर उपस्टित है वो तो शुरू सही अंत तक सब कुछ जानता है बहुत से लोग इस बात के बारे में नहीं जानते कि परमेश्वर ने उस एक पेड को क्यों अलग रखा है ये नहीं जानते परिये लोगों आपको ये जानना चाहिए कि वो जो खास पेड है परमेश्वर ने वहाँ पर शत्रू को बांध कर रखा था जोंकि परमेश्वर के पास योजना थी और इसलिए परमेश्वर ने इस वेक्टी को वहाँ पर रखा था शायद लोग ये पूछे कि वो वेक्टी कौन है वो वेक्टी तो लूसीफर है लूसीफर, लूसीफर उसका नाम था, ये वेक्ती तो पहले स्वर्गदूत था, वो तो परमेश्वर के सामने बहुती विशेश स्वर्गदूत था, और वो कई लाखों साल तक परमेश्वर की आरादना करता था, वो परमेश्वर के साथ स्वर्ग में रहता था, उसका नाम लूसीफर था, वो तो प्रधान दूद था, और उसके साथ में बहुत से दूसरे स्वर्गदूत थे, और उनका काम था कि केवल परमेश्वर की आरादना करें, लेकिन ये लूसीफर उसने क्या किया, उसने अपराद किया, उसने पाप किया, ये तो बहुत बड़ा अपराद था, लेकिन हमें ये जानना होगा, और यही तो मैं बताना चाहता हूँ, हमें से जानना होगा, अगर इसके बारे में आप नहीं जानते हैं, तो आप आगे न आगे अगर आप पढ़ते हैं तो पाएंगे आप इस दुष्ट के बारे में जान पाएंगे कि परमेश्वर ने उसे कैसे बनाया था हर एक वैक्टी जो मेरी आवास सुन पा रहा है रुप्या करके इसे समझ लीजिए इसे जान लीजिए इस वचन की और ध्यान धरके सुनिए मैं इसे समझाने की कोशिश करूँगा ताकि हम इसे समझ सके आप इस वचन को सुनिए Son of man, take up a lamentation for the king of Tyre and say to him, thus says the Lord God, thus says the Lord God, you were the seal of perfection, listen carefully, you were the seal of perfection, full of wisdom and perfect in beauty, full of wisdom, perfect in beauty, you were in Eden, you were in garden of Eden, the garden of God, the garden of God, every precious stone was your covering, every precious stone was your covering, sardis, topaz, sardis, topaz, diamond, diamond, pearl, onyx, onyx, jasper, jasper, sapphire, sapphire, turquoise, turquoise, and emerald, and emerald, with gold, with gold, the workmanship of your timbles, the workmanship of a timber, and pipes, and pipes, was prepared for you, prepared for you, on the day you were created, on the day you were created, you were the anointed cherub, you were the anointed cherub, who covers, who covers, I established you, I established you, you were on the holy mountain of God, you walked back and forth in the midst of fiery stones. You were perfect in your ways from the day you were created, till iniquity was found in you. We listen in your language. आये से हिंदी में सُनते हैं ये इस तरह कहता है है मनुष्व के संतान सोर के Ahí international man you उससे कहे, परमेश्वर यहवा यों कहता है, तू तो उत्तम से भी उत्तम है, तू बुद्धी से भरपूर और सरवांग सुन्दर है, तू परमेश्वर की अदन नामक बारी में था, तेरे पास आभुशन, मानिक, पग्यराज, हीरा, फिरोजा, सुलेमानी मनी, यशब, नील मनी, मरकद, और लाल, सब भाति के मनी और सोने के पहरावे थे, तेरे डफ और बासूलियां तुझ में बनाई गई थी, जिस दिन तू सिर्जा गया था, उस दिन वे भी तैयार की गई थी, तू छाने वाला अभिशिक्त करूब था, मैंने तुझे ऐसे ठहराया, कि तू प पाई गई, उस समय तक तू अपनी सारी चाल चलन में निर्दोश रहा, यहां पर इस वेक्ति के विवरन को जराब गौर से देखिए, इसे समझना बहुत ही महतुपूर्ण है, यहां पर यह कहता है, परमेश्वर ने जो सृष्टी की वो तो बहुत ही सुन्दर और बहुत ही सिद्ध रूप में की थी, परमेश्वर ने कहा, कि तुम तो परमेश्वर की सिद्धता हो, तुम तो बुद्धी से भरे हुए हो, तुम सुन्दरता में बिलकुल सिद्ध हो, और तुम तो नौ रतनों से धाके गए थे, तुम्हें इस तरह के नौ बहुमुले पत्थरों से धाका गया था, तुम्हें उस तरह से वस्तर मानों पहनाए गए, डफ, बसुलियां और ये सब कुछ जो है, तुम्हारे अंदर में ही बनाए गए थे, तुम्हें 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 तुम इतना सुन्दर, God has made Him very special, परमेश्वर ने उसे बहुत ही विशेश बनाया था, वो परमेश्वर के सामने खड़े रहता था, और दिन और रात परमेश्वर की आरादना किया करता था, वो इतना सुन्दर था, लेकिन एक दिन, when everything He was God, वो तो परमेश्वर के सामने हमेशा रहता था, सिध रीती से, उस समय तक जब तक की परमेश्वर ने उसमें गल्टी न धूंगी, वो इतना सिध था, जब तक की उसमें कुटिलता पाई न गई, मेरे प्रिये लोगों, ये कुटिलता क्या है, वो तो इतना सिध था, वो परमेश्वर के सामने खड़े रहता था, परमेश्वर की आरादना करता था, और बहुत से स्वर्दूत उसके साथ थे, वो तो आरादना करता था, पवित्र, पवित्र, पवित्र कहता था, लेकिन एक दिन परमेश्वर ने उसमें कुटिलता पाई वो कुटिलता क्या थी? वो पाप क्या था? वो अपराद क्या था? अगर आपको ये जानना है तो यश्या अध्या 14 में जाना पड़ेगा अध्या 14 में देखिए वहां पर वचन 12 से अगर आप पढ़ते हैं ये बहुत इस पश्ट रूप में बताता है ये क्या कहता है से देखते हैं और लूसिफर Son of the Morning How you are cut down to the ground You who weakened the nations You who weakened the nations For you have said in your heart You see, understand it my beloved You said in your heart I will ascend into heaven I will ascend into heaven I will exalt my throne above the stars of God I will exalt my throne above the stars of God I will also sit on the mount of the congregation I will also sit on the mount of congregation On the furthest side of the north I will ascend above the heights of the clouds I will ascend above the heights of the cloud I will be like the most high You see, listen to this word I will be like the most high मेरे प्रिये भाईयों और बहनों, क्या आप इसे सुना, देखी, यहां पर क्या लिखा है, पर मिष्वर ने इसे बहुती सुनदर तरीके से, सारी चीज़ों के साहत अमें, बड़ी ग्यान के साहत में और बहुती सुंदरता के साथ में बहुती सिध रूप में से बनाया था एक दिन ये वेक्ती परमेश्वर की उपस्तिती के सामने उसके मन में इस तरह से विचार आया उसने अपने मन में ये कहा कि मैं सरवोच परमेश्वर के जैसे हो जाऊंगा है परमेश्वर एक दिन मैं तेरे ऊपर विराजमान होंगा मैं तेरे ऊपर राज्य करूंगा मैं तुम्हारे जैसे हो जाओंगा ऐसे उसने कहां मैं तुम्हारे जैसे होना चाहता हूँ और मैं तुम्हारे उपर रहूँगा मैं तुम्हारा अधिकार ले लूँगा और मैं सारी स्रिष्टी के उपर में राज्य करूँगा उसके रिदे में ये विचार आया मेरे प्यारे भाईयों और बहनों बिल्कुल उसी दिन परमेश्वर ने उसे स्वर्ग से नीचे फेग दिया उसने उसे स्पृत्वी पर नीचे फेग दिया कहां पर? Bible says he was in the garden of God here then Bible इस तरह से बताती है कि वो तो परमेश्वर की वाटी का यानि अदन की वाटी का में था इसका मतलब जब परमेश्वर ने उसे आकाश से स्वर्ग से नीचे फेग दिया निश्चे ही इस पृत्वी पर एक जगह है और उस जगह को पेड को भले और बुरे के ग्यान का पेड कहा जाता है और हम इस तरह से कह सकते हैं कि ये वेक्टी वहाँ पर बांधा गया था किसलिए नियाए के लिए वहाँ पर रखा गया नियाए के लिए चलिए मैं इसे और भी समझा कर बताता हूँ क्या हुआ परमिश्वर ने उसे वहां से नीचे फेक दिया, जब वो नीचे आया, वो तो अपने स्वर्दूतों के सम्हु के साथ में आया, उसके साथ के स्वर्दूतों ने सवाल पूछा, परमिश्वर ने हमें नीचे क्यों फेक दिया, किसी को पता नहीं था और उसने भी अपना मुह खोल कर कुछ नहीं कहा उसने बस अपने रिदय में सोचा था कि वो परमेश्वर होना चाहता है वो परमेश्वर के जैसे होना चाहता है इसे जान ली जी मेरे प्रिये लोगे शत्रू के जो विचार है शत्रू का जो मन है वो परमेश्वर होना चाहता था वो स्रिष्टी करता के जैसे होना चाहता था लेकिन परमेश्वर इतना बुद्धिमान है वो इस वर्दूत के विचार को समझ गया था और तुरंट उसे बाहर फेग दिया लेकिन मुद्दा तो ये है केवल परमेश्वरी से जानते हैं कि उसने कौन से कुटिलता की है, कौन सा अपराद किया है लेकिन वो तो साबित हो चुका था और वो तो साबित हो चुका था और इसलिए उसने उसे वहाँ पर बांधा था न्याई के लिए दूसरा पत्रस अध्याई दो वचन चार इस तरह से कहता है क्योंकि उसने उन्हें न्याई के लिए रखा है इस तरह से वचन कहता है और इसलिए उसे जंजीरों से बांध कर रखा है दूसरा पत्रस अध्याई दो वचन चार क्योंकि जब परमेश्वर ने उन स्वर्गदूतों को जिन्होंने बात किया नहीं छोड़ा पर नरक में भेजकर अंधेरे कुंडों में डाल दिया ताकि न्याई के दिन तक बंदी रहे इस तरह से ये कहता है मेरे प्यारे भाईयों और बहनों हमें ये जानना होगा कि परमेश्वर ने उसे स्वर्ग से फेग दिया निकाल दिया परमेश्वर ने उसे अपने उपस्तिती से निकाल दिया लेकिन उसे कहां पर फेग दिया पूरा संसार तो उसी का है सब कुछ परमेश्वर का ही था और उसने क्या किया परमेश्वर ने उसके लिए एक जगह तयार की और वो तो ऐसी जगह जिसे अनंतकाल की आग कहते हैं परमेश्वर ने शैतान और उसके दूतों के लिए एक जगह तयार की है और उसे अनंतकाल की आग कहते है अनन्द काल की आग कहते हैं जो शैतान और उसके दूतों के लिए तयार की गई है बाइबल यही तो कहती है मत्ती अध्याय 25 वचन 41 में यह स्पष्ट कहता है कि परमेश्वन ऐसे आग तयार करके रखी है जो शैतान और उसके दूतों के लिए है इस तरह यह बताता है मेरे प्यारे भाईयों और बहनों आपको यह जानना चाहिए परमेश्वन उसे इसे ही अनन्द काल की आग में नहीं फेकते हैं जब तक कि इस बात को थाबित न कर ले कि यह तो हत्यारा है और इसने पाप किया है तब तक उसे दंड नहीं देंगे क्योंकि उसने यह पाप तो अपने रिदे में किया था उसने अपने रिदे में विचार किया कोई नहीं जानता था परमेश्वर इसे साबित किये बिना ऐसे उसे नरक की आग में नहीं भेज सकते थे बात तो यही थी और यही तो कारण था कि उसने वहां पर उसे अदन की वातिका में रखा था परमेश्वर यह सब जानते थे और इसलिए परमेश्वर ने आदम से कहा एक पेड से तू दूर रहना यानि उसमें जिसमें भले और बुरे का पेड का फल है उस फल को नहीं खाना अगर तुम उस फल को खाओगे तो तुम निश्चे ही मर जाओगे यही तो कारण था परमेश्वर ने उस पेड को आदम से अलग रखा था उससे दूर रखा था और जबकि आदम के पास में पूरी आजादी थी परमेश्वर ने उससे इतना प्रेम रखा और इसलिए उसने उसे चेतावनी थे उस पेड का फल नहीं खाना उस पेड मेंसे तू नहीं खाना नहीं तो तूम निष्चे ही मर जाओगे मेरे प्रिय लोगो और इसलिए परमेश्वर ने ऐसे कहा क्यों कहा क्योंकि वहाँ पर एक शत्रू बांधा गया था परमेश्वर इसे जानते हैं मेरे प्रिय लोगो बहुत से लोग सवाल पूछते हैं क्यों परमिश्वर अपने पुत्र को बचाना चाहते हैं कि ताकि वो समस्या में न पड़े और इसलिए उसने चेतावनी दी मेरे प्रिये लोगो उसने क्या किया है आदम ने आखरकार उस फल को खा लिया उसी दिन से आगे परमिश्वर के वचन के अनुसार मनुश्य मर गया इसका मतलब मनुश्य तो परमिश्वर से दूर चला गया मनुश्य परमिश्वर से अलग किया गया तो वो परमिश्वर से अलग किया गया परमिश्वर से वो दूर चला गया और इसके बिना की परमेश और मनुश्य के साथ यहां पर इस पृत्वी पर है उसने कुछ किया अगले एपिसोड में मैं ऐसी संदेश के बारे में आपको आगे बताऊंगा मैं इस बारे में आपको और भी समझा कर बताऊंगा आप अगले एपिसोड को देखते जाएए जब भी ये टीवी पर आता है उस समय आपके पास में ये ग्यान होना चाहिए आपके पास में ये समझ होनी चाहिए जब तक कि हम इस सचाई को न जान ले हम आज जिन समस्याओं का सामना करते हैं उन्हें हल नहीं कर पाएंगे परमेश्वर आपको बहतायत से आशीच दे और परमेश्वर आपकी समझ खोले और परमेश्वर आपको सिखाएं और इस विशे में आपको और भी सच्चाई बताते जाएं इस सच्चाई को अंसार के सभी लोगों को जानना चाहिए जिस पल आप इसके लिए इच्छा रखेंगे पवित्रा आत्मा पर मेश्वर आपको ये सब कुछ सिखाएंगे इसे बताएंगे इसकी इच्छा रखें क्योंकि पवित्रा आत्मा है कि वो आप पर सत्य को प्रगट करें हमारे अगले एपिसोड तक रहा देखिए परमेश्वर आपको अनुग्रे दे, परमेश्वर आपको सुरक्षित रखे ताकि आप इस सच्चाई को स्वीकार करें और इसके अनुसार अपना जीवन जी सकें प्रभु येश्व के नाम में, आमें